पिछले सो सालों में हमारा देश तो इतना बदला है लेकिन एजुकेशन सिस्टम जो एक दम वरस्ट हो चुगा है इस्टुडेंट को बहुत ही ज्यादा स्ट्रेगल करना पड़ रहा है बीटे की अगर बात की जाए तो वो सिर्फ पॉड़ सिर्फ डिग्री बनके रह रुबा है जब हमारे देश के अंदर बड़ी-बड़ी मैनुफेक्टरिंग कमपनी आई थी आए टी कमपनी आई थी तो हमारे देश के अंदर इंजिनियर्स पर्डूस्ट कि आई एट इस प्राइबीट जो प्रॉट वाली लोग आइना जो सपेद वाली लोग लेग वाल यह साल 15,000,000 से ज्यादा बच्चे ग्रिजुवेट होते हैं लेकिन उनमें से कैपेबल सिर्फ 90% स्टुडेंट भी निया तुर्फ दस परसेंट स्टुडेंट कैपेबल है जो कि इंडस्रिक एसाब से काव कर सकते हैं किसे भी स्टार्ट अप में काम कर सकते हैं किसे भी कंप आज से पांट साल पहले हम बात करते थे वढ़रायां करते थे प्राइवेट कॉलिजयों की इतनी ज़्यदा प्राइवेट वाले ऐसा कर रहें लेकिन आज हम गोवर्मेंट की भी बाते कर रहें गोवेजमन का भी वही हाल है कुछ इंस्ट्टूट को छोड़के अगर आज म म आई एम्स के अगर डिगरी चोड़ दें उसके बाद जो ऑजूपेशन इस्टेटूट आते हैं वह एक दों वरस्त है वहां से निकलेवे स्टुडेंट एक धबा है उनको कुछ भी सिकाया नहीं जा रहा जो कि इंडरस्ट्री में कुछ कर नहीं सकते जो कि देश के लिए क्ल सब्सक्राइब के लिए और कोई की कोर्पोरेट स्टाइब उसको आज भी दस सब्सक्राइब के लिए भी तयार नहीं है हायर करने के लिए तूटावजन 21-23 की अगर बात की जाए तो रिशेशन माहोल आ चुका है प्राइवीट कोलीजों में बहुत सारी गोवर्यमेंट क क्या करें इंजिनेरिक कोलीजों वाले इतनी लाकूर रुबाव फीस ले रहें आज एवरेज कोलीज की तरी फीस की बात कुरू तो फीस साथ लाकूर रुबे आज से चार साल पहले जब हम बोलते थे आज प्राइवेट कोलीज के पास टीचर नहीं है गोवर्मेंट की बात करूँ आज इंजिनेरिक कोलीजों की आये टीच के अंदर भी 4-0 से सीटेख लगाव भिडिये प्रोपेशर की 5-6 चार्शि ज्यादा रुनेजिभाव हम एदर 400 भीच ज्यादा सब्सक्रें की सिटेख कालीट यह इंजिनेरिक कोलेज ऑनिको लोकल को लीजिज है उ तो भूगा ही क्या टीक है सब उसके बादा आते हैं लेक्टर बेसिस के प्रोपेशर एसा प्रोपेशर जिसको कुछ नहीं आता है उसको कुछ नहीं मिलता है उच नहीं माजा आ जाता है तो आ हैं वादा को पढ़ाता है बच्चे बोर हो जाते हैं बच्चे घुमने भाग जाते हैं पुलीज वगा लेकर आता है 75 पर सट अटेंडेंट्स कूल जो भी नहीं आया उसको एक्जाम में नहीं बेटने दूगा एक्जाम जबाता है पांच जारूपे लेके एक्जाम में देखने दिया जाता है। है यह है आज बात की जाए कुछ जीनों पहले कुछ उनलों पहले 75 अटेंडेंडेंस का लगा दिया था तो फिुमारे देश के अंदर ड्रोपाउट कर रहे हैं यूस के बात की जाए तो बहुत सारे सक्सेस्पूल जो लोग है नमने कर दिया स्टीव्यों जोब कर दिया हमारी देश की जो काफी चेक स्टुडेंट थे जिनको कुछ करना था जिनको अपने स्टार्टप में कुछ करना था कोलेज वाले लेक विस्पिट कुछ सिखा नहीं रहे थे फरेस्ट एजुकेशन वानके बोसा है आज हजारों स्टुडेंट अपनी डिग्रियां छ का सके हम कुछ अपने डाइट में इंपलिमेंट कर सके हम बड़ा कर सके चाहिए मारे देश के लिए मारे घरवालों के लिए लेकिन आखिरकार इसी क्या वजय आ जाती है कि मारे इंजिनिरिंग को एमें छोड़ना पड़ता है वारी जो डिगरी थी एक जो सपना लेकर सारे यहंदं कर रहे हैं लेकिन लएकिन नहीं लेकिन पत्रेत्सれök तैड क्लास्य नहीं है क्लास 105 चार महने के लिए ले कर आते हैं प्रोपेशर को कुछ नहीं आता बच्चे बोर हो जाते हैं बच्चे क्लास ही नहीं लगते हैं बच्चों की क्या गलती इसमें जब बच्चों को कुछ सिखाए नहीं जाएगा जब बच्चों का इंट्रस्ट ही नहीं होगा तो क्यों लेंगे उकलास तेले जाएंगे कौन से बचे आज आए टी जैसे को लिजों में गूं रहे हैं अगर बात की जाए परिबार को बताया जाता है यह मारे पास यह मसीन है लेकिन वह मसीन कभी चला ही नहीं जाती है इनफेक कोलेज वरों को चलाना तक नहीं आता है कि आखिकार इस मसीन का यूज क्या है यह मसीन चलती कैसे है वो सरे स्कुडेंट और डिग्री कंप्लीट करने के बाद उनको यह तक पता नहीं होता है कि हमने कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़े हैं यह एक हलात है इंगिनेरि नहीं है लेव टेक्षिन टेक्निशियन को कोलेज वरों रखा नहीं है क्योंकि प्रोपेशर तो लेक्षर बेसिस पर रखा गया जो कि एक हमारे एजुकेशन सिस्टम का बहुत बड़ा फोयल है गोवर्मेंट को इसके उपर एक्सेल लेना चाहिए इस्पेशली गोवर्मे नाइनटी टू परसनश्प लिक्रेशी तो असो और लिगी गई है मळगे लेकर के अंधर नहीं है सक्षण में बचों के पाध्षिंड नहीं है क्योंकि सिखाय नहीं जाताम है क्योंकि मषी नहीं चलाई लेकिन फ्राइगेट वाले इसका पार नहीं आद्व हमारे 6 महीं क आपके कश्यों का बदी बड़ी कंप्पनी उसा है एक करते हैं बहुत सा हो जाता लेकिन इसा क्या गल्ति है कोली जो में कि वह चुप चाह महिने उन्दर चाहर साल से ज्याद़ इस्टिट करए दे रहा है बचों के प्लेश टी कर दे रहा है और इतना बड़ा केंपस इतनी सारी मसी में और लाग लियर आ कोलिज आखिरकार क्यों नहीं सिखा पारा है अकिरकार क्यों प्रोपेशर अची नहीं वह सके पास क्या सारी जीजिन कि लगा यह शुख चारण से लगा गया था कुडूकि बच्धों का इंटस्टाइершा रहा था Windows Open Colleges बच्चों को बांद के रखना चाहते हैं ना कुछ कर वाते हैं ना बच्चों को कुछ करने देते हैं हमारे देशब बहुत ही ज़्याजा खराब है मैं सभी व्यारों करना चाहता हो और इस इस पर सब्सक्राइक करने के बाद उनको पूरे तक दो जो एक्सल्मेंट तक नहीं माइक्रोसोफ कैसे चलाते हैं कैसे काम करता है पाउट पूल लिया जाता है कि इसके बच्चे हैं जो की करने के बाद इस करके 30-40-40 रुपय पर मत कमा लेते हैं लेकिन आज हमारा आठ रुपय लगा है ग्रियुएट एंचिनर दस लोन लेके पढ़ाई करते हैं दस-दस साल तक बेंकों का लोन तक नहीं दे पा रहे हैं आज एक रिपोर्ट की बात की जाए तो 90 परसेंट बेंक का लोन रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हैं यह फोल है बीटे ललु लाल इंजिनरिंग को लिजो जैसा का तो आप सभी लोग जो करना चाहूंगा वो अपने बच्चों का ज्यान रखें वो अपने बच्चों का ज्यान रखें कि आफिकार हमारा बच्चा क्या कर रहा है थैंक्यू सो मच इसी के साथ मैं